जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को B H U B S C entrance exam की तैयारी करा रहा हूँ और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 2014 के केमिस्ट्री के B H U B S C entrance exam A G के पेपर को, यानी कि ए जी के पेपर में जो आपके केमिस्ट्री सेक्शन से क्वेश्चन पूछे गए हैं उस क्वेश्चन को हम देखेंगे, सॉल्व करेंगे और मैं हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करता चलूँगा। तो, तो आज जो मैंने पेपर लिया आप इसमें देख सकते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन दिए हुए हैं। सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं और सभी आने वाले आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इम्पॉर्टेंट है। आप इन पैटर्न को समझिए किस तरह के क्वेश्चन के पैटर्न पूछे जाते हैं और आपको जो भी क्वेश्चन अच्छा लगे या जो क्वेश्चन का पैटर्न अच्छा लगे आप उसको नोट डाउन करिए और अपने आने वाले एग्ज़ाम की तैयारी करिए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम पहले क्वेश्चन को। The total number of electron present in 18 ml of water is. तो आपको बताना है कि 18 ml जल में कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी। तो आइए देखते हैं कि कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि एक मोल जो बराबर होता है वो होता है six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री के। अब यदि क्वेश्चन में आपको वैल्यू एम एल में दिया हुआ है तो आपका जो आंसर होगा वो होगा एम एल में, यानी कि एक मोल अगर एम एल में वैल्यू पूछा हुआ है तो आपका आंसर भी एम एल में होगा। तो हमारा जैसे आंसर लिखते हैं तो six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री एम एल, तो ये एस टी पी पे दिया रहेगा। तो फॉर एग्जांपल बात करते हैं जैसे कि 12 ग्राम कार्बन दिया हुआ है तो एक मोल बराबर कितना होगा, 12 ग्राम कार्बन होगा। तो यहाँ पर हो गया एक मोल कार्बन, और ये जो टोटल वैल्यू होता है वो बराबर होता है आपके एवोगेद्रो नंबर के, और यह बराबर होगा आपके six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री के। अब इसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, यदि अगर क्वेश्चन में एम एल में है तो हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, बारह M L carbon equal to one mole, यानी कि six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है eighteen M L of water, तो इसे हम वन मोल वाटर लिख सकते हैं। तो हम टोटल इलेक्ट्रॉन निकाल लेते हैं, यानी कि वन मोल वाटर में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि एच टू में इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, तो हाइड्रोजन के आपके हो गए दो इलेक्ट्रॉन और ऑक्सीजन के हो गए आपके आठ इलेक्ट्रॉन। तो टोटल अगर हम करें तो आ जाएगा हमारा दस इलेक्ट्रॉन। तो वन मोल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो हम क्या करेंगे six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री का हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर जीरो है तो हमारा पावर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। तो हमारा आंसर आ जाएगा six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी फोर, यानी कि हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड है। तो इस तरह हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे या इस तरह के जो भी क्वेश्चन आते हैं उनको सॉल्व करेंगे। अरे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है। तो एक्चुअल में ये क्वेश्चन आपका थ्योरी पोर्शन से है और इस क्वेश्चन में एसिड बेस टाइट्रेशन से दिया हुआ है। तो पहले क्वेश्चन को देखते हैं क्या कह रहा है। In the titration of N A two C O three by H C L using methyl orange indicator.
तो जब Na2CO3 से HCl अभिक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? आपका बनाएगा NaHCO3 plus NaCl प्राप्त होगा। अब जब इसमें दोबारा हम मेथिल ऑरेंज इंडिकेटर मिलाएंगे तो यहाँ पर ये दो प्रोटॉन देगा। तो यहाँ पर आपको जो वैल्यू दे रखा है वो वन प्रोटॉन की वैल्यू देखा दे रखा है टेन एम एल। अब यदि यहाँ पर जब टू प्रोटॉन मिलेंगे, यानी कि अभिक्रिया में हमें कितने मिले हैं, दो प्रोटॉन मिले हैं, तो दो प्रोटॉन की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू इंटू टेन यानी कि ट्वेंटी एम एल। तो यहाँ पर हमारा राइट ऑप्शन होगा option four, twenty M L. Question number twenty eight है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपके नीट और जेईई के एग्जाम में भी पूछा गया है। बोहर्स मॉडल एक्सप्लेन, यानी कि जो बोहर का मॉडल है वो किसकी व्याख्या करता है। तो बोर मॉडल एक्सप्लेन करता है एस वन इलेक्ट्रॉन के लिए, या यूनी पॉजिटिव कैटायन के लिए, या फिर हाइड्रोजन परमाणु के लिए। तो यहाँ पर देखिए कि ऑप्शन टू में लिखा है कि किसी भी परमाणु या आयन के स्पेक्ट्रम जिसमें केवल एक इलेक्ट्रॉन हो। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सेकंड होगा। देखिए ऑप्शन फर्स्ट में दिया है केवल हाइड्रोजन एटम के स्पेक्ट्रम की, तो यदि आपका यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन नहीं होता तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका सही होता, बट यहाँ पर आपके किसी परमाणु आयन के स्पेक्ट्रम के साथ साथ आपके केवल एक इलेक्ट्रॉन की भी बात बोला है, तो इसलिए आपका राइट ऑप्शन है option second, the spectrum of an atom और an ion containing one electron only. आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, equal weight of methane and oxygen are mixed in a empty vessels at 298 kelvin. तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि एक खाली बर्तन है जिसमें कि दो सौ अंठानवे केल्विन ताप पर मीथेन तथा ऑक्सीजन समान समान पर मिश्रित किए गए, तो कुल दाब में मीथेन के दाब का भाग होगा। तो आइए देखते हैं कि कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो एक्चुअल में जिसका वेट अधिक होगा वो सॉल्वेंट का काम करेगा और जिसका वेट कम होगा वो सॉल्यूट का काम करेगा। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मोल निकालेंगे, बोथ ऑफ वेट यानी कि दोनों का मास। तो दोनों का मास कितना है आपका थर्टी टू है। तो हम पहले क्या करते हैं, मोल ऑफ ऑक्सीजन निकाल लेते हैं। तो सीधा हम लोग ऐसे करते हैं कि mole of oxygen equal to हो जाएगा thirty two upon thirty two, तो हमारा आ जाएगा वैल्यू वन। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं mole of C H four की। तो थर्टी टू अपॉन हम क्या करेंगे, सिक्सटीन करेंगे, क्योंकि सी एच फोर का जो मोल आएगा वो आएगा सिक्सटीन, तो सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा टू। तो देखिए अब आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पर हम लोगों ने ऑक्सीजन का वन मोल और सी एच फोर यानी कि मीथेन का दो मोल निकाला है। तो हमें अब मोल फ्रैक्शन निकालना है, यानी कि किसका मोल फ्रैक्शन निकालना है, सी एच फोर का। तो mole fraction of C H four, तो सी एच फोर का मोल फ्रैक्शन कितना निकला था, टू निकला था, अपॉन वन प्लस टू यानी कि हो जाएगा टू अपॉन थ्री। तो जिसका मोल फ्रैक्शन पूछता है उसको ऊपर लिखते हैं और जो टोटल मोल फ्रैक्शन होते हैं उसको नीचे ऐड करते हैं। तो इसलिए हमारा राइट ऑप्शन आएगा option third, two by three. चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, When two reactant A and B are mixed to produce C and D, the reaction quotient Q in the beginning of the reaction is. तो जब दो अभिकर्मक ए और बी मिलते हैं तो सी और डी बनता है, तब अभिक्रिया के प्रारंभ में अभिक्रिया गुणांक यानी कि क्यू क्या होगा। तो देखिए क्यूसी क्या होता है, क्यूसी इक्वल टू होता है concentration of C into concentration of D upon concentration of A into concentration of B. अब जब अभिक्रिया शुरू में स्टार्ट हुई होगी यानी कि A plus B gives C plus D, तो जब अभिक्रिया स्टार्ट हुआ होगा तो जो प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन वो क्या रहा होगा, जीरो रहा होगा। तो यहाँ पर जब वैल्यू को हम रखेंगे जीरो यानी कि सी और डी की वैल्यू क्या रख देंगे, पावर में जीरो रख देंगे, तो हमारा जो कंसंट्रेशन यानी कि जो आंसर आएगा क्यूसी के लिए यानी कि क्यूसी की वैल्यू हो जाएगी जीरो। तो यहाँ पर हमारा जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन फर्स्ट होगा शून्य यानी कि जीरो। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। तो देखिए इस तरह के जो क्वेश्चन आते हैं इसके लिए ट्रिक है, जैसे कि स्ट्रॉन्ग एसिड के लिए ट्रिक है, मैं आपको बता दे रहा हूँ और आगे मैं सॉल्व भी कराऊंगा। तो स्ट्रॉन्ग एसिड के लिए जो पीएच वैल्यू होती है वो आपकी क्या होती है, सात से कम होती है। यानी कि ट्रिक के माध्यम से हम सभी जानते हैं कि स्ट्रॉन्ग एसिड के लिए जो पीएच वैल्यू होगी वो सात से कम होगी। और कभी आपको इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए यानी कि स्ट्रॉन्ग एसिड के लिए जो वैल्यू है टेन के पावर माइनस एट करके कंसंट्रेशन दे, यानी कि जैसे क्वेश्चन में दिया है टेन के power minus eight M S C L या फिर H C L O four, तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन पूछे तो आपका जो आंसर आएगा छः और सात के बीच आएगा। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन बनेगा ऑप्शन फर्स्ट बनेगा। तो आइए मैं इसको सॉल्व करके भी आपको बता देता हूँ कि कैसे हम इसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर एक एच है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं H plus ion equal to ten के पावर माइनस एट। तो इस तरह से यहाँ पर पी एच आना चाहिए आठ, और यहाँ पर ऑप्शन आठ दिया हुआ भी है, बट ऐसा होता नहीं है क्योंकि हम सभी जानते हैं जो पीएच पैमाना होता है वो जीरो से लेकर चौदह के बीच होता है, सात से कम एसिड होता है और सात से ऊपर की ओर जो होता है वो बेस होता है और जो सेवन होता है वो न्यूट्रल होता है। तो इस तरह के क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, तो जो H C L O four है इसको हम वाटर में डिजोल्व करेंगे। तो जब हम इसे वाटर में डिजोल्व करेंगे तो क्या होगा, टोटल H plus ion यानी कि total H plus ion in solution. तो सोल्यूशन हमारा कैसा है, एक्वस सोल्यूशन है। तो इस H plus ion का वैल्यू आया है टेन के पावर माइनस एट और जो वाटर का H plus ion है इसका वैल्यू क्या होता है टेन के पावर माइनस सेवन, क्योंकि हम वाटर को क्या मान के चलते हैं, न्यूट्रल मान के चलते हैं। और अभी मैंने बताया था कि वाटर जो होता है उसका पीएच होता है सेवन, तो यहाँ पर हम लेंगे टेन के पावर माइनस सेवन। अब इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं वन इंटू टेन के power minus eight plus one into ten के पावर माइनस सेवन, ठीक है, इस तरह लिख सकते हैं। अब अगर हम इसको और भी सॉल्व करें तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं one point one into ten के पावर क्या लिख सकते हैं, माइनस सेवन। अब ये हमारा क्या आ गया, टोटल H plus ion आ गया। अब हम पीएच निकाल सकते हैं और पीएच के लिए फार्मूला हम जानते हैं, पीएच इक्वल टू होता है माइनस लॉग टेन के बेस H plus ion. तो ये फार्मूले में हम क्या करेंगे, इस वैल्यू को रखेंगे। तो फार्मूला जैसे कि मैंने बताया पीएच के लिए ये हो जाएगा माइनस लॉग टेन के बेस H plus ion. और यहाँ पर एक ट्रिक भी काम करता है, क्या करेगा कि हो जाएगा, तो लॉग में जब लेंगे तो seven minus one point one करेंगे, यानी कि हम इसे ऐसे सॉल्व करेंगे तो seven minus log one point one. तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा वो आएगा लगभग आपके six point nine eight six के आसपास आएगा। तो यहाँ पर आपका जो पीएच है वो लगभग छः और सात के बीच में है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले पार्ट में हम इसके जितने भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे। और समय कम होने की वजह से मैं ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बना सकता, पर मैं पूरी कोशिश करता हूं कि आपके लिए मैं समय देकर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करा पाऊँ, ताकि आपकी तैयारी अच्छे से चल पाए। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना न भूलिएगा और इसे अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका बेनिफिट पा सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।